Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमने कुछ दिन पहले ही आपको बोला था कि हम अपने चैनल पर बहुत जल्द स्पेशल एजुकेशन से रिलेटेड टॉपिक पढ़ाना स्टार्ट करेंगे और उस कड़ी में ये हमारा फर्स्ट वीडियो है। हम आज से आप सभी साथियों को स्पेशल एजुकेटर की जो भी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो लेके आएंगे। और ये फर्स्ट वीडियो है, बिल्कुल बेसिक से हमने स्टार्ट किया है। और जो भी साथी स्पेशल एजुकेटर की पोस्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वो हमारे चैनल के साथ ज़रूर जुड़ें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और आप हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने साथियों के साथ भी शेयर करें जो आपके साथी हैं और स्पेशल एजुकेटर की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनको ज़रूर शेयर करें इस वीडियो को। चलिए आज हम अपना पहला वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि टाइटल में हमने लिखा हुआ concept of disease, impairment, disability and handicap. चलिए स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि यहाँ पे लिखा हुआ मनुष्य से जिन कार्यों और उत्तरदायित्वों को निभाने की आशा की जाती है उनको निभाने की क्षमता में बीमारी बाधा पैदा करती है। तो जैसा कि आप देख रहे हो, जो भी हम एक मनुष्य से आशा करते हैं कि जो जो वो कार्य कर सकता है और अपने उत्तरदायित्वों को निभा सकता है, तो अगर वो उनको निभाने की क्षमता में जो बीमारी है वो बाधा पैदा करती है। अगर एक स्वस्थ इंसान होगा तो वो अपने सभी कार्यों और उत्तरदायित्वों को आराम से निभा सकता है, पर अगर उसको कोई बीमारी है तो वो उसको अपने कार्य और उत्तरदायित्वों को निभाने में बाधा पैदा करेगी। दूसरे शब्दों में अगर हम इसको समझें तो बीमार आदमी अपनी सामान्य सामाजिक भूमिका को निभाने में असमर्थ हो जाता है। जो एक जर्नल सोशल हो, सोशली एक्टिव होता है जितना एक इंसान, तो अगर वो बीमार है तो वो उतना सामाजिक भूमिका को अपनी निभा नहीं सकता तो जितना एक सामान्य आदमी निभा सकता है। और दूसरे लोगों के साथ लोक व्यवहार के अनुसार संबंधों को बनाए नहीं रख सकता। जो एक समाज में रहने के लिए लोक व्यवहार बनाता है कोई भी इंसान, तो अगर कोई बीमार इंसान है तो वो दूसरे लोगों के साथ जो लोक व्यवहार के अनुसार संबंधों को बनाना होता है वो उनको बनाकर नहीं रख सकता।
यद्यपि दैनिक व्यवहार में अपेक्षित स्वास्थ्य की देखभाल के अंतर्गत शरीर की गड़बड़ियों को दूर करने के लिए या उन्हें न होने देने के लिए कारगर साधनों की अवस्था मौजूद है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आज के युग में अगर कोई भी बीमारी है तो उसके लिए कोई ना कोई कारगर साधन ज़रूर मौजूद है। तो बट फिर भी इससे बीमारी के प्रभाव से अप्रत्यक्ष रूप से तो छुटकारा मिल जाता है, लेकिन यह व्यवस्था अपूर्ण है क्योंकि इसमें बीमारी के परिणामों को पूरी तरह समाप्त नहीं किया जा सकता। अगर हम कोई भी, अगर किसी व्यक्ति को कोई बीमारी है और उसके लिए उसका इलाज करवाता वो, इलाज तो करवा लेता वो उसका, पर उसको अप्रत्यक्ष रूप से उससे छुटकारा मिल जाता है, परंतु यह एक पूर्ण अवस्था नहीं है, यह एक अपूर्ण व्यवस्था है। इससे उसको अपूर्ण रूप से छुटकारा मिलता है और वो जो परिणाम है बीमारी के उनको पूरी तरह से समाप्त नहीं कर सक पाता, वो कहीं ना कहीं थोड़े बहुत उसमें फिर भी रह जाते हैं। ऐसी हालत में बीमारी के परिणाम मनुष्य के दैनिक जीवन में गड़बड़ी पैदा करते हैं, जो उसकी डेली लिविंग एक्टिविटी है। तो अगर कोई बीमार आदमी है तो वो डेली लिविंग एक्टिविटी में गड़बड़ी पैदा ज़रूर करेंगे। इसके लिए ऐसा ढांचा तैयार किया जाना चाहिए जिसमें इस तरह के अनुभवों के बारे में जानकारी हो। यह तथ्य विशेष रूप से पुरानी, निरंतर बढ़ने वाली या लाइलाज गड़बड़ी पर लागू होता है। आगे हम देखते हैं, यहाँ पे बताया हुआ कि बीमारी और उसके परिणामों के क्रम को इस प्रकार रखा जा सकता है। जैसे कि यहाँ पे क्रम दिखाया हुआ, सबसे पहले Disease होगी, फिर Impairment होगा, फिर Disability होगी और फिर Handicap होगा। हमने पीछे Disease के बारे में पढ़ा कि एक सामान्य व्यक्ति और जो एक बीमार व्यक्ति है उनमें क्या अंतर हो सकता है। तो आगे हम देखते हैं फिर इसका बताया हुआ कि वर्गीकरण का विकास। बीमारी के परिणामों को जांचने परखने के बारे में कई दृष्टिकोण है। एक दृष्टिकोण का संबंध नैदानिक और पुनर्वास के संदर्भ में संरचना अनुभव से है। यह विशेष रूप से अमेरिका में देखा जा सकता है। इसमें दैनिक रहन-सहन जैसी गतिविधियों पर आमतौर पर अधिक जोर दिया जाता है। यह दृष्टिकोण मूल्यांकन प्रणालियों पर आधारित है। बीमारी के परिणामस्वरूप तीन भिन्न वर्गीकरण किए गए हैं जो कि अनुभव के अलग-अलग स्तर से संबंधित हैं। यह है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, इन्होंने वो वर्गीकरण का विकास बताया हुआ कि और उसको जो भी है अलग-अलग स्तर हैं उसके बारे में बताया हुआ। जैसे मैंने पीछे आपको बताया था कि Disease, Disease के बाद Impairment, Impairment के बाद Disability, Disability के बाद Handicap.
तो यहाँ पे आगे हम उन्हीं की बात करेंगे। सबसे पहले है क्षति या Impairment बोल सकते हैं हम इसको। स्वास्थ्य संबंधी अनुभव के संदर्भ में क्षति किसी भी हानि, मनोवैज्ञानिक या शारीरिक संरचना अथवा कार्य में असामान्यता को कहते हैं। सैद्धांतिक रूप से यह क्षति अंग या शारीरिक ढांचे के स्तर पर गड़बड़ी के रूप में प्रकट होती है। उदाहरण, रेटिना की खराबी से कोई दृष्टि अक्षम हो सकता है तो उसे क्षति कहते हैं। जैसा कि आप देखते हो कि हमें कहीं भी चोट लग जाती है, तो अगर हम यहाँ पे उदाहरण लें कि मेरी उंगली पे चोट लग गई और वहाँ से ब्लड आने लग गया, तो उसको हम क्षति बोलेंगे। और ये एक मतलब हानि है जो कि मनोवैज्ञानिक या शारीरिक संरचना अथवा कार्य में असामान्यता के कारण होती है। और इसके कारण जो भी हमारा शारीरिक ढांचा है उसमें गड़बड़ी प्रदर्शित होने लगती है। जैसा कि इन्होंने भी उदाहरण बताया हुआ कि रेटिना की खराबी से कोई दृष्टि अक्षम हो जाता है। जैसे अगर रेटिना खराब हो गया तो उसकी आंख भी खराब हो सकती है, तो उसको हम क्षति कहेंगे। उसके बाद अक्षमता, इसको हम Disability भी बोल सकते हैं। स्वास्थ्य संबंधी अनुभव के संदर्भ में अंग स्तर पर होने वाली कमी अथवा क्षति के परिणामस्वरूप सामान्य व्यक्तियों की तरह क्रियाकलापों को करने में बाधा या क्षति को अक्षमता कहते हैं। सैद्धांतिक रूप से यह अक्षमता कार्यात्मक स्तर पर गड़बड़ी के रूप में प्रकट होती है। जैसा कि हमने पीछे देखा, जो क्षति थी Impairment, वो शारीरिक संरचना के उसमें शारीरिक संरचना में गड़बड़ी देखने को मिलती थी। यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ कि जो हमारा कार्यात्मक स्तर है उस पर गड़बड़ी देखने को मिलती है। और यहाँ पे आप एग्जाम्पल ले सकते हो कि जैसे मैंने बताया था पिछली बार Impairment में कि अगर हमारी उंगली में चोट लग गई, ब्लड आने लग गया, तो उसको हम Impairment बोलेंगे। और वो वहाँ पे घाव बढ़ने के कारण अगर वो उंगली कट जाती है तो वो आएगी Disability में। जैसा कि यहाँ पे इन्होंने पीछे रेटिना का एग्जाम्पल दिया था, यहाँ पे फिर उसको बताया उदाहरण रेटिना में <coughs> सॉरी रेटिना में क्षति होने से व्यक्ति को देखने में समस्या होगी, इसके परिणामस्वरूप लेखन क्रिया में बाधा उत्पन्न होगी जिसे अक्षमता कहते हैं। वहाँ पे क्या हुआ था, दो एग्जाम्पल के द्वारा हमने समझा कि जैसे एक उंगली का एग्जाम्पल था, उंगली में चोट लगी, वहाँ पे घाव बढ़ गया, वो Impairment हो गया। और उसको अगर Disability के रूप में समझे तो अगर हम उस उंगली पे घाव बढ़ने के कारण उंगली कट गई और उससे हम लिख नहीं पा रहे तो क्या हुआ, वो Disability हो गया। और ऐसे ही यहाँ पे रेटिना का जैसे एग्जाम्पल दिया हुआ कि रेटिना की खराबी से किसी व्यक्ति को देखने में अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो वो Impairment होगा, और उस देखने की प्रॉब्लम की वजह से वो लिख नहीं पा रहा, लेखन क्रिया में बाधा उत्पन्न हो रही है, तो उसको Disability बोलेंगे। और उसके बाद हैंडीकैप, विकलांगता आ गया। स्वास्थ्य संबंधी अनुभव के संदर्भ में विकलांगता व्यक्ति की वह दशा है जो क्षति एवं अक्षमता के परिणामस्वरूप उत्पन्न शारीरिक एवं मानसिक क्रियाओं संबंधी भूमिकाओं को सामान्य व्यक्तियों की तुलना में निर्वाह करने में बाधक होती है। विकलांगता का सामाजिक स्वरूप वातावरण को परिलक्षित करता है। उदाहरण, यदि एक दृष्टि अक्षम व्यक्ति किसी कार्यशाला में भाग लेता है तथा वहाँ उसे लिखित सामग्री दी जाए तो वह उसे पढ़ने में असमर्थ होगा। जैसे कि हम यहाँ पे समझ सकते हैं विकलांगता का अर्थ है कि अगर कोई जिसको विजुअल Impairment व्यक्ति है, कोई जिसको दिखाई नहीं देता और उसको हम कोई बुक दे दे पढ़ने के लिए, तो वो बिना, जब उसको दिखाई नहीं दे रहा तो वो पढ़ कैसे पाएगा उस बुक को? तो हम उस उस व्यक्ति को डिसेबल बोलेंगे क्योंकि वो बुक को पढ़ नहीं पा रहा। अगर उसी बुक को हम ब्रेल लिपि में जो ब्रेल लिपि में छपी होती हैं बुकें, अगर उस व्यक्ति को वो ब्रेल लिपि में छपी हुई बुक दे दें और वो ब्रेल को अच्छी तरह पढ़ पा रहा है, तो उस व्यक्ति को, उस विजुअल इम्पेयर्ड वाले व्यक्ति को भी हम डिसेबल नहीं बोलेंगे क्योंकि वो उस चीज़, उस काम को अच्छे से कर पा रहा है। तो यहाँ पे यही एग्जाम्पल दिया हुआ इन्होंने कि यदि एक दृष्टि अक्षम व्यक्ति किसी कार्यशाला में भाग लेता है तथा वहाँ उसे लिखित सामग्री दी जाएगी तो वह उसे पढ़ने में असमर्थ होगा और उसकी विकलांगता प्रकट होगी, क्योंकि वो पढ़ नहीं पा रहा तो सबको पता चलेगा कि ये विजुअल Impairment पर्सन है। लेकिन यदि यही सामग्री उसे ब्रेल लिपि में दी जाए और वह उसे पढ़ ले तो इस स्थिति में यह अक्षम होते हुए भी विकलांग नहीं कहलाएगा। तो जब उसने वो बुक पढ़ ली, ब्रेल में लिपि में लिखी हुई बुक दी गई, तो जब वह व्यक्ति उस बुक को पढ़ लेता तो वो विकलांग नहीं कहलाएगा। विकलांगता को समझने के लिए एक अन्य उदाहरण है, एक व्हीलचेयर के योग्य व्यक्ति का सीढ़ी नहीं चढ़ पाना विकलांगता है, लेकिन लिफ्ट या रैंप की उपस्थिति में यह चढ़ सकता है। इस स्थिति में यह विकलांगता नहीं कहलाएगी। जैसा कि आप यहाँ पे समझ गए होंगे कि कोई व्हीलचेयर बाउंड व्यक्ति है तो वो सीढ़ी नहीं चढ़ पाएगा। जहाँ पे अगर कोई बिल्डिंग है जहाँ पे लिफ्ट नहीं है या रैंप नहीं है और सीढ़ी है तो वहाँ पे उसकी विकलांगता प्रदर्शित होगी, क्योंकि वहाँ पे उसके लिए ना लिफ्ट है ना रैंप है, तो सीढ़ियाँ वो चढ़ नहीं पाएगा, तो वहाँ पे उसकी विकलांगता प्रदर्शित होगी। लेकिन जहाँ पर हम इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं और आज के समय में इंक्लूसिव बिल्डिंग भी तैयार की गई है जहाँ पे आपको लिफ्ट या रैंप में से एक चीज़ ज़रूर मिलेगी, तो वहाँ पे अगर कोई व्हीलचेयर बाउंड पर्सन है तो वो लिफ्ट या रैंप के सहारे अपने जो भी रूम है, उसका क्लासरूम है, कहीं भी वो जा सकता है, तो वहाँ पे वो Disability उसकी नहीं प्रदर्शित होगी और वो इस स्थिति में यह विकलांगता नहीं कहलाएगी। तो आशा करते हैं कि आप तीनों के बीच का अंतर समझ गए होंगे।
आगे हम बात करते हैं क्षति, अक्षमता तथा विकलांगता की अवधारणा निम्न प्रकार से भी समझ, समझा जा सकता है कि जैसे बर्थ मार्क है, जो जन्मजात निशान, वो क्षति है, लेकिन वह विकलांगता नहीं है। परंतु इस कारणवश यदि किसी व्यक्ति के विवाह में समस्या आ रही है तो यह विकलांगता कहलाएगी, क्योंकि वो जो बर्थ मार्क है उसका, उसके कारण उसकी मैरिज नहीं हो पा रही, तो वो एक विकलांगता के रूप में प्रदर्शित होगा। यदि प्लास्टिक सर्जरी द्वारा उसे दूर कर दिया जाता है तो वह व्यक्ति विकलांग नहीं कहलाएगा, क्योंकि प्लास्टिक सर्जरी करने के बाद वो बर्थ मार्क हट गया और उसके बाद उस पर्सन की शादी हो जाती है, तो इसको हम फिर उस व्यक्ति को विकलांग नहीं कहेंगे। आम जिंदगी में क्षति, अक्षमता तथा विकलांगता में बहुत अंतर नहीं किया जाता है तथा ये सब आपस में परिवर्तित होते रहते हैं, क्योंकि जो सामान्य लोग होते हैं उनको इनके बीच का अंतर पता नहीं होता कि क्षति, क्षमता और विकलांगता के बीच का क्या अंतर है। और वो जो इम्पेयर Impairment वाला पर्सन है उसको डिसेबल भी बोल सकते हैं और उसको हैंडीकैप भी बोल सकते हैं। ऐसे ही डिसेबल को हैंडीकैप बोल देते हैं। तो ये शब्द आपस में परिवर्तित होते रहते हैं। उदाहरण के लिए शारीरिक क्षति वाले व्यक्ति के लिए भी अक्सर विकलांग शब्द का प्रयोग किया जाता है, किंतु विशेष शिक्षा में अध्ययन कर रहे व्यावसायिकों को इन इसके मूल अंतर को समझना आवश्यक है, क्योंकि जो स्पेशल एजुकेशन में काम कर रहे हैं, जो रिहैब रिहैब प्रोफेशनल है, तो उनको इन तीनों के बीच का अर्थ ज़रूर पता होना चाहिए। और आपके पेपर के हिसाब से भी ये टॉपिक बहुत इम्पोर्टेंट है, तो आपको ज़रूर ये समझ आया होगा। तो आशा करते हैं कि आप सभी को ये टॉपिक अच्छे से समझ आ गया होगा और आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमने हम हमारे द्वारा पढ़ाया हुआ यह टॉपिक आपको कैसा लगा, और आगे के लिए मोटिवेट भी करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप हमारे वीडियो को लाइक करें, साथ में शेयर भी करें और अपने साथियों को जो भी स्पेशल एजुकेशन से रिलेटेड स्टडी कर रहे हैं तो उनको भी ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। Thank you.